Pushpa Impossible serial के सभी फैंस को मेरा नमस्कार। तो फ्रेंड्स, आज की कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी इमोशनल भी। तो चलिए, मैं अपनी आवाज़ में आज के एपिसोड की पूरी कहानी सुना रही हूँ। आप सुनिए, आपको अच्छी लगेगी, आप एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इस सीन में ये दिखाया गया है कि जुगल सेतलवाड़ जो है वो ताना बाना यानी कि वर्कशॉप में पटोले के काम कर रहा है, तभी वहाँ पे पुष्पा आती है और उससे कहती है कि इतनी रात हो गई तू अभी तक काम क्यों कर रहा है और पकिया कहाँ है? तो वो बोलता है कि पकिया अपने फुटपाथ के दोस्तों से मिलने गया है। तो इस बार पुष्पा कहती है कि क्यों उसे छोड़ दिया, इतना सारा काम था, वो तेरा हाथ पटाता। तो इस पर जुगल कहता है कि देख, अपने दोस्तों से मिलने गया है, आखिर उससे भी तो उसकी यादें जुड़ी है ना, और फिर कुछ देर दिल बहलाएगा तो उसे भी अच्छा लगेगा। तो पुष्पा कहती है हाँ ये तो तूने सही कहा, तो चल तेरी मदद मैं ही करती हूँ। और पुष्पा उसकी मदद करने लगती है। तभी काम के ही बीच में जुगल जो है वो सुब्रा को यानी कि अपनी पत्नी को याद करने लगता है और कहता है कि जब भी तुम्हें देखता हूँ ना तो मुझे शुभ्रा की याद आती है, बिल्कुल तेरे जैसी ही थी, चंचल, मतवाली, हिम्मत वाली, और जिस काम में तेरी तरह पीछे पड़ जाती थी ना तो उस काम को पूरा करके रहती थी, बहुत अच्छी थी वो। तो पुष्पा कहती है कि तुझे बहुत याद आती है ना सुब्रा बहन? तो वो कहता है कि मैं उसे भूला ही कब था जो याद आएगी, हर पल वो मेरी यादों में रहती है। फिर वो कहता है कि मैं वो दिन कैसे भूल सकता हूँ जब एक साथ मैंने अपनी सुब्रा को भी खो दिया था और अपने बच्चे को भी खो दिया था। तो इस पर पुष्पा कहती है कि इतनी यादें जो तेरे साथ है, तो क्या उन यादों से तूने कभी निकलने की कोशिश नहीं की? कभी तूने किसी और का हाथ नहीं पकड़ा? कभी कोई और नहीं आई तेरी ज़िंदगी में? तो जुगल कहता है कि कोई थी ही नहीं सुब्रा के जैसी, और आज तक मुझे सुब्रा जैसी कोई मिली ही नहीं, तो कोई आती कैसे ज़िंदगी में? उसके बाद जुगल जो है वो पुष्पा से कहता है, वैसे दिलीप के जाने के बाद तेरी भी तो ज़िंदगी में कोई नहीं आया। तो उस पर पुष्पा कहती है हाँ कोई नहीं आया, क्योंकि तेरी ज़िंदगी में सुब्रा से जुड़ी हुई मीठी यादें हैं जिसे लेकर तू आज तक चल रहा है, लेकिन दिलीप से जुड़ी हुई मेरी कोई मीठी यादें नहीं है, कड़वी ही कड़वी यादें हैं। मैं इतना जड़ गई इस ज़िंदगी में सिर्फ एक दिलीप को झेल के कि कभी फिर कभी उस तरफ सोचा ही नहीं। और फिर तीनों बच्चे यही मेरी ताकत बन गए और इन्हें ही लेकर मैं इनकी परवरिश में लग गई और सोचा कि इन्हें बड़ा से बड़ा आदमी बनाऊंगी, बहुत पढ़ाऊंगी लिखाऊंगी, और फिर पता नहीं कब मैं भी पढ़ने लग गई और अब तो पढ़ाई ही मेरी ज़िंदगी हो गई है। और अब जो ये पटोले का काम शुरू किया है, अब ये ये सब कुछ है मेरे जीवन में, तो मुझे कौन सा अभाव लगेगा। बहुत खुश हूँ मैं अपनी ज़िंदगी में।
तो इस पर जुगल कहता है कि हाँ हमें समझौता करना पड़ता है ज़िंदगी से, क्योंकि जीवन भी तो इतना लंबा है, इसे तो जीना ही है ना। यानी कि आज शुरुआत में ये दिखाया गया है कि जुगल और पुष्पा एक दूसरे से अपने दिल की तन्हाइयों को, अपने दिल की भावनाओं को बांटते हैं और ऐसा लगता है कि उनकी दोस्ती जो है एक दूसरे के तन्हाई को और इमोशन को काफ़ी अच्छे से महसूस कर रही है। इसके आगे के सीन में दिखाया गया है कि अश्विन दीप्ति से पूछता है कि राशि तो नहीं चाहती है कि हम लोग उसके कॉलेज जाएँ, लेकिन हम और तुम जो जा रहे हैं इसके लिए वहाँ कुछ बैठने का या प्रोग्राम कैसे देखेंगे, इसका जुगाड़ किया है? तो दीप्ति कहती कि हाँ, उसके प्रिंसिपल से मैंने बात करके कुछ तो उपाय किया है। अब इधर पुष्पा जो है राशि को दही और शक्कर खिला रही है, मुंह मीठा कर रही है, क्योंकि राशि अपने कॉलेज में पहली बार एंकरिंग करने जा रही है। अपनी माँ का आशीर्वाद लेती है और चिराग कहता है कि चल तुझे लेट हो रहा है, मैं तुझे छोड़ देता हूँ, और चिराग के साथ राशि तो है निकल जाती है। उसके बाद पुष्पा को भी सुशीला के साथ जगताप साहब के पास जाना है, लेकिन इसी बीच जुगल भी आता है और वो कहता है कि पुष्पा तू चलेगी या मैं अकेला जाऊं? तो पुष्पा कहती है कि मुझे थोड़ा सा बीच में सुशीला के यहाँ कहीं के साथ एक जगह जाना है, तू अभी जा। और वो अकेले ही सारा सामान लेके थैले में गायत्री कल्चरल हॉल जाता है। पुष्पा अश्विन और दीप्ति को कहती है कि तुम लोग भी टाइम से राशि के कॉलेज चले जाना, नहीं तो मुझे चिंता लगी रहेगी। तो अश्विन कहता है कि चिंता करने की कोई बात नहीं है मम्मी, मैं और दीप्ति भी निकल ही रहे हैं। उसके बाद पुष्पा जो है वो सुशीला के साथ जगताप साहब के यहाँ जाने के लिए निकलेगी। अभी वो जगताप साहब के यहाँ जाने के लिए चौल से निकलती ही है कि उसकी नज़र महेंद्र पे पड़ती है और साथ ही गोलू पे भी पड़ती है। गोलू एक बड़े से पेपर पे कुछ लिखा है इंग्लिश में और उसे दीवार पे लगाने की कोशिश कर रहा है। उसके हाथ में हथौड़ा है और उससे वो ठोक ठोक के उसे लगाने की कोशिश कर रहा है। और दूर में खड़ा महेंद्र गोलू को ये करते हुए देखकर काफ़ी खुश हो रहा है। उसे अच्छा लग रहा है कि गोलू कुछ अपने से कर रहा है और गोलू को भी अच्छा लग रहा है कि उसके पापा उसे देख रहे हैं। फिर वहाँ पर पुष्पा करीब आती है और गोलू से कहती है कि गोलू तूने बहुत अच्छा लिखा है और तूने इसे टांगा भी बहुत अच्छे से है। उसके बाद वो महेंद्र को उदास देखकर कहती है कि महेंद्र घबराने की कोई बात नहीं है, आज अश्विन अपने बॉस से भी बात करेगा, हो सकता है कि वो भी कोई वकील दे और तेरा केस आगे बढ़े, तू बिल्कुल हारा हुआ सा महसूस मत कर, कुछ ना कुछ बप्पा जरूर करेंगे। तो महेंद्र कहता है कि कर देते बप्पा मुझ पर भी कृपा तो बहुत बड़ी बात होती। अब इधर सुशीला और पुष्पा जगताप साहब के ऑफ़िस आते हैं। उन दोनों महिलाओं को देखकर, यानी कि सुशीला और पुष्पा को देखकर जगताप साहब काफ़ी खुश हो जाते हैं। क्यों ना हो, क्योंकि अभी उन्हें चुनाव जो लड़ना है, साथ ही बापोद्रा को कॉरपोरेटर बनाना है और सब में तो स्वार्थ की बातें छिपी हुई है। खैर, सुशीला और पुष्पा अपनी बातें जगताप साहब के सामने कहने में हिचक रही हैं। उन्हें लग रहा है कि इनके बेटे के बारे में इन्हें कैसे बोले। फिर भी हिम्मत जुटाकर पुष्पा जो है उन बताती है कि दुष्यंत ने किस प्रकार से राशि को ट्रैप किया हुआ है, उसे स्टकिंग कर रहा है। और ये सब बताने के बाद अचानक से जगताप साहब कस के गुस्सा जाते हैं और दोनों को डांटते हैं, यानी कि सुशीला और पुष्पा को बहुत ज़ोर से डांटते। तो इस पर सुशीला कहती है, सर, आप अपने बेटा से बहुत प्यार करते हैं, इसलिए आपको उसकी गलती नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन राशि भी तो पुष्पा की बेटी है, इसकी भी तो हालत समझिए। पुष्पा कहती है कि सर, कई महीनों से आपका बेटा मेरी बेटी का पीछा कर रहा है, उसे गलत सलत मैसेज करके परेशान कर रहा है और आप है कि बात सुनना ही नहीं चाहते हैं। तो इस पर जगताप साहब जो हैं वो सिक्योरिटी गार्ड से कह के इन्हें वहाँ से निकालने की कोशिश करते हैं। तो पुष्पा कहती है कि मैं तो शांति से आपसे बात करने आई थी सर, लेकिन अब जब आप मेरी बात नहीं मान रहे हैं तो याद रखिए मैं अब कानून के पास जाऊँगी और कानून मेरी रक्षा करेगा और कानून ही आपके बेटे को सजा देगा। तो इस पर जगताप साहब कहते हैं सिक्योरिटी गार्ड से कि इन दोनों को बाहर निकालो और पुलिस को बुलाओ और इन्हें पुलिस के हवाले करो। अभी सिक्योरिटी गार्ड आके पुष्पा और सुशीला को खींच कर ले जाने ही वाले रहते हैं, यानी कि ले ही जा रहे हैं। तभी वहाँ पे बापोद्रा आता है और बापोद्रा अपनी आँखों से देखता है कि किस तरह से जगताप साहब का सिक्योरिटी गार्ड जो है पुष्पा और सुशीला को खींच के बाहर कर रहा है। तो बापोद्रा के गुस्सा का ठिकाना नहीं रहता है, वो ज़ोर से चीखता है और सिक्योरिटी गार्ड को बोलता है कि छोड़ो इन दोनों को, किसने कहा है तुमसे कि इन दोनों को बाहर निकालो और पुलिस के हवाले करो। और ये कहते हुए बापोद्रा जो है अंदर जगताप साहब के ऑफ़िस में घुसता है और जगताप साहब को आग दिखाता हुआ गुस्से में कहता है कि आपकी हिम्मत कैसे हुई कि आपने इन दोनों को हाथ लगाया, आप कैसे नेता हैं, महिलाओं को हाथ लगाते हैं इस तरीके से, इस तरह से कोई महिलाओं से बात करता है। तो उस पर जगताप साहब जो है वो बापोद्रा को कस के डांटते हैं कि तू दो कौड़ी का होता कौन है मुझे बोलने वाला, तुझे कॉरपोरेटर मैं बना रहा था। तो वो कॉलर पकड़ लेता है जगताप साहब जो है वो बापोद्रा का कॉलर पकड़ लेते हैं, तो वो हाथ छुड़ाता है बापोद्रा और कहता है कि भाड़ में जाए कॉरपोरेटर बनने का सपना, मुझे कोई कॉरपोरेटर नहीं बनना है और ना तेरे जैसे नेता का मुझे साथ देना है। अपने बेटे की गलती को कब तक छुपाओगे। बापोद्रा को ऐसा बोलता हुआ देखकर सुशीला और पुष्पा बहुत खुश होती हैं कि आज बापोद्रा उनके साइड से बोल रहा है। उसके बाद बापोद्रा जो है वो जगताप साहब को काफ़ी बातें सुनाता है और जगताप साहब भी उसे काफ़ी बात सुनाते हैं।
लेकिन बापोद्रा हार मानने को तैयार नहीं है। अब इधर का सीन देखिए कि जुगल जो है वो पूरा सामान लेके आया हुआ है एग्जीबिशन के लिए, लेकिन यहाँ गायत्री कल्चर सेंटर पहुँचने पे वहाँ के जो ऑर्गेनाइजर है उससे उसे पता चलता है कि यहाँ पर कोई टेबल नहीं लगाया गया है, यानी कि वहाँ पे जाने पे जुगल अपना वाला टेबल खोज रहा है और वो बोलता है कि गायत्री मैडम ने कहा था कि मैं आज भी यहाँ पर अपना सामान डिस्प्ले करूँ। तो वो ऑर्गेनाइजर कहता है कि अगर गायत्री मैडम ने आपको कोई लिखा हुआ पेपर दिया है, कुछ भी दिया है तो वो दीजिए, नहीं तो यहाँ से जाइए। और जब वो उस, उसके पास तो कोई पेपर है ही नहीं गायत्री मैडम का लिखा हुआ, तो वो ऑर्गेनाइजर को क्या देता? तो उसे चुपचाप से अपना पूरा बैग यानी कि पूरा सामान उठा के गायत्री कल्चरल हॉल से बाहर होना पड़ता है। इस समय का जो सीन है काफ़ी मार्मिक है, क्योंकि थोड़ा सा अपमान भी जुगल महसूस करता है। अब इधर बापोद्रा और जगताप का बहस जारी है। बापोद्रा कहता है कि आपको अपने बेटे से पूछना पड़ेगा कि वो राशि से क्यों ऐसा कर रहा है, लेकिन जगताप साहब कहते हैं कि वो तो राशि के कॉलेज में उस लड़के को ढूंढ रहा है जो राशि को परेशान कर रहा है, और कितने आज भी मेरा बेटा जो है ना कॉलेज के गेट पे बैठा हुआ होगा, उसे ही तो ढूंढ रहा है और तुम लोग मेरे बेटे पे इल्जाम लगा रहे हो। अब इधर जुगल जो है इसी समय पुष्पा को फोन लगाता है और पुष्पा फोन उठाती है, जगताप साहब के ऑफिस में ही रहते हुए वो जुगल का फोन उठाती है। तो जुगल उसे फोन पर बताता है कि देख पुष्पा, यहाँ तो कुछ नहीं है और गायत्री मैडम भी जो है वो यूएसए चली गई हैं, अब अपना यहाँ पे एग्जीबिशन नहीं लग पाएगा, मैं यहाँ पर सारा सामान लेके रोड पे खड़ा हूँ, अब तू आ और तू ही कोई जुगाड़ लगा, बता आगे क्या करना है। पुष्पा जो है वो बापोद्रा से कहती है कि बापोद्रा एक इमरजेंसी कॉल आ गया, मुझे जाना पड़ेगा। तो बापोद्रा और सुशीला उसे कहते हैं कि ठीक है तुम जाओ, हम यहाँ का देख लेंगे। लेकिन जगताप साहब जो हैं बापोद्रा की बात मानने को तैयार नहीं है, लेकिन बापोद्रा और सुशीला भी पूरे हट के साथ पीछे लगे हुए हैं जगताप साहब के कि वो अपने बेटे की गलती को माने और इसके ऊपर कार्रवाई करें। तो अभी तो ये लोग लगे हुए हैं, लेकिन जगताप साहब आगे कुछ करते हैं या नहीं करते हैं वो हम लोग आगे के सीन में देखेंगे। फिलहाल आगे के सीन में अब ये दिखाया गया है कि दीप्ति और अश्विन दोनों राशि के कॉलेज पहुंचते हैं। तो वहाँ पे जो प्रोग्राम की जो ऑर्गेनाइज़र हैं वो लोग वो लोग बताते हैं कि उनको कहाँ पर बैठना है। प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर के बताई हुई जगह पे दीप्ति और अश्विन बैठते हैं। उसके बाद स्टेज पर अनाउंस होता है राशि का नाम कि वो इस कार्यक्रम की एंकरिंग कर रही है। तो एज ए एंकर वहाँ पर फिर राशि जो है स्टेज पे आती है।
और उसका इंतज़ार दुष्यंत भी कर रहा है कि राशि जल्दी से स्टेज पे आए और वो जो करना चाहता है वो कर सके। तो वो अपने दोस्तों से कहता है कि आ तो गई है ये, लेकिन अब देख इसका होता क्या है। राशि काफ़ी अच्छी एंकरिंग करती है और पूरे हॉल में तालियों की गड़गड़ाहट है, क्योंकि इतनी अच्छी वो एंकरिंग ही कर रही है। और राशि को देखकर दीप्ति और अश्विन भी काफ़ी खुश होते हैं। राशि की एंकरिंग देख के उसके जो फ्रेंड्स हैं, स्कूल के फ्रेंड्स जो अब उसके साथ कॉलेज में भी पढ़ते हैं, वो लोग भी काफ़ी खुश होते हैं। हर तरफ़ से बस ताली ही ताली बज रही है और काफ़ी अच्छा से प्रोग्राम चल रहा है। लेकिन इस प्रोग्राम में दुष्यंत को इंतज़ार है उस समय का जब पेंट की बाल्टी ऊपर से गिरेगी। उसके दोस्त लोग हालाँकि नहीं जानते हैं कि उसने क्या इंतज़ाम किया है राशि को इस बार निशा दिखाने के लिए। वो बोलता है कि बस थोड़ी देर देर और रुक जाओ, जो होगा तुम लोग खुद देख लेना। और राशि इन सारी चीज़ों से अनभिज्ञ बस खुश है और बहुत अच्छी एंकरिंग कर रही है। तो फ्रेंड्स, आज के एपिसोड की कहानी बस यहीं तक थी। अब कल के एपिसोड में ये दिखाया जाएगा कि हॉल में, यानी कि कॉलेज के हॉल में बापोद्रा और सुशीला भी आए हैं और शायद जगताप साहब भी आए हैं। ऐसा स्पष्ट तो नहीं हो रहा है, लेकिन शायद जगताप साहब भी आए हैं। और वहाँ पर एक लड़का आके कहता है कि दुष्यंत एक प्रैंक जो है राशि के साथ करने वाला है, आप लोग जल्दी चलिए, राशि के साथ कुछ होने वाला है। अब वहाँ पे हॉल में ये बात फैल चुकी है कुछ लोगों के बीच में कि कुछ ना कुछ राशि के साथ दुष्यंत करने वाला है। तो कल के एपिसोड में हम लोग देखेंगे कि कल का कैसा रहता है, राशि के साथ किस प्रकार से होता है और जगताप साहब अपने बेटे को पकड़ पाते हैं कि नहीं, बापोद्रा और सुशीला क्या करते हैं और दुष्यंत क्या बदला लेने में सफल होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर दीप्ति और अश्विन का भी दिखाया जाएगा, क्योंकि दीप्ति और अश्विन भी उसी हॉल में मौजूद हैं। तो फ्रेंड्स, आज की कहानी बस यहीं तक। कल मैं फिर मिलूँगी कल के एपिसोड की कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।